नमस्कार, मैं हूँ आदर्श और आज हम जानेंगे preparation of All India Radio news bulletin and other radio programmes के बारे में, यानी आकाशवाणी न्यूज़ बुलेटिन कैसे बनता है और अन्य रेडियो कार्यक्रम कैसे तैयार होते हैं। हमारे देश में रेडियो न्यूज़ अब भी सरकारी संस्था के अंतर्गत है। निजी रेडियो स्टेशन तो बहुत सारे खुल गए हैं, लेकिन उन्हें समाचार प्रसारित करने की अनुमति नहीं है। इसलिए हमारे यहाँ रेडियो न्यूज़ का मतलब है आकाशवाणी समाचार। आकाशवाणी का समाचार संगठन शायद दुनिया का सबसे बड़ा समाचार संगठन है। टीवी के विस्तार के साथ ही आकाशवाणी समाचार के फॉर्मेट और कंटेंट में भी सुधार किया गया है, ताकि दोनों माध्यमों को बदलते हुए जमाने के अनुरूप बनाया जा सके। आकाशवाणी समाचार बुलेटिन कैसे बन तैयार किया जाता है? न्यूज़ एजेंसीज, संवाददाताओं से मिली सूचना और टेलीफोन पर दिए गए समाचारों के अलावा विभिन्न संस्थाओं से प्राप्त विज्ञप्तियों के आधार पर ये समाचार बुलेटिन तैयार किया जाता है। इसमें न्यूज़ एडिटर और राइटर दो ऐसे व्यक्ति हैं जो बुलेटिन तैयार करने का काम करते हैं। तैयार होते होते इसके प्रसारण का समय बहुत निकट आ जाता है, इसलिए ये काम बहुत तेज गति से किया जाता है। अभी ये सावधानी समाचार लिखने में है तो इसलिए इसमें अक्सर न्यूज़ प्रेजेंटर यानी समाचार वाचक को भी सहयोग करना पड़ता है। ध्यान रखने की बात यह है कि लिखने और बोलने की भाषा में अंतर होता है। जैसे भारतीय जनता पार्टी ने मामले की उच्च स्तरीय जाँच कराए जाने की मांग सरकार से की है। ये वाक्य यूँ देखने में तो कुछ भी गलत नहीं है, लेकिन गति से पढ़ने के समय इस वाक्य में सरकार से की है वाक्यांश स्पीड ब्रेकर जैसा महसूस होगा। वाक्य होना चाहिए, भारतीय जनता पार्टी ने सरकार से मामले की उच्च स्तरीय जाँच कराए जाने की मांग की है। इसी तरह अगर लिखा जाए, प्रमुख सचिव गृह ने एक संवाददाता सम्मेलन में कहा, तो ये लिखने में चल सकता है, लेकिन वाचन के लिहाज से इसे ऐसे होना चाहिए, गृह विभाग के प्रमुख सचिव ने एक संवाददाता सम्मेलन में कहा। इस तरह अगर आप देखें तो पाएँगे कि बुलेटिन का तैयार किया जाना जितना महत्वपूर्ण है, उससे कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है उसका वाचन। बहुत अच्छे ढंग से तैयार किया गया बुलेटिन खराब वाचन के कारण प्रभावहीन बन जाता है। वहीं समाचारों की कम आमद के कारण किसी तरह जोड़ तोड़ कर बनाया गया साधारण बुलेटिन भी अच्छे वाचन से प्रभावशाली बन जाता है। This is All India Radio या ये आकाशवाणी है से शुरू करके समाचार समाप्त हुए तक एक समाचार वाचक को 10 या 15 मिनट तक लगातार बोलना होता है। इस पूरी अवधि में उसे बोलने की एक समान गति भी बनाए रखनी होती है, शब्दों का उच्चारण भी शुद्ध रखना होता है। दो समाचारों के बीच कुछ क्षण रुककर फिर उसी गति से दूसरा समाचार समय से पहले समाप्त ना हो और कोई महत्वपूर्ण समाचार छूटे ना, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। यूँ देखने में तो ये काम काफ़ी मुश्किल लगता है, लेकिन अभ्यास करने से ये सब कुछ सहजता से हो जाता है। इस तरह से आकाशवाणी का न्यूज़ बुलेटिन तैयार होकर प्रसारित हो पाता है।
अब आकाशवाणी के अन्य कार्यक्रमों की बात करते हैं। समाचार के अलावा आकाशवाणी पर टॉक शो यानी वार्ता, कहानी वाचन, कविता वाचन, रेडियो नाटक, डॉक्यूमेंट्री यानी रेडियो वृत्त चित्र प्रस्तुत किए जाते हैं। रेडियो वार्ता एक तरह का साक्षात्कार भी माना जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर व्यक्ति को अपनी बात कहने का पूरा स्पेस मिलता है और बीच में किसी प्रकार की रोक टोक या बाधा नहीं होती। यहाँ हर बात एक तरह की साउंड बाइट होती है। रेडियो कहानी। तो कोई कथाकार जब खुद अपनी कहानी का वाचन करता है तो वो कहानी सुना रहा होता है, लेकिन जब कोई दूसरा व्यक्ति उस कहानी का वाचन करता है, तब वह कहानी पढ़ रहा होता है। इसलिए कहानी वाचन करते हुए वाचक को अपने बात में भाव भंगिमाएँ कथा के अनुरूप ही रखनी होती है, जिससे श्रोता सुनकर ही उस दृश्य की कल्पना कर ले। कविता के वाचन में भी सबसे महत्वपूर्ण बात है कि कविता में कही गई बात और व्यक्त किए गए विचार को समझना। ये समझदारी ना होने में कविता को काफ़ी क्षति हो सकती है, क्योंकि कहानी की तुलना में कविता का आकार छोटा होता है। इसलिए कविता वाचन में रस और यति का विशेष तौर पर ध्यान रखना होता है। रेडियो नाटक। अब नाटक में संगीत, नृत्य और चित्रकला सब शामिल होते हैं। रेडियो नाटक सिर्फ़ वाचिक अभिनय का माध्यम है। आपके वाचन में ही पूरा अभिनय है। आप बोलकर ही अपने आप को पूरी तरह से अभिव्यक्त कर डालते हैं कि आपको आंगिक प्रदर्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसलिए रेडियो नाटक एक अनूठी कला है। रेडियो डॉक्यूमेंट्री या रेडियो वृत्तचित्र, इसमें सूचना तो होती है, लेकिन इसे रोमांचक टोन में प्रस्तुत करना और वाचन के साथ उचित धुन का प्रयोग इसे जीवंत करता है। बिना तस्वीर के तस्वीर प्रस्तुत करने की यह कला भी अद्भुत है। इसमें कंटिन्यूइंग टोन का होना बेहद ज़रूरी है, जिससे तारतम्यता और लय बनी रहे। इस तरह से ये भाग पूरा होता है। धन्यवाद।